नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है let's inside YouTube channel पे। मेरा नाम है विजय। तो आज के वीडियो में हम एक बढ़िया सा प्रोजेक्ट बनाने जा रहे हैं जिसकी मदद से आप एक सस्ता सा डोर सिक्योरिटी alarm बना सकते हो। उसके लिए मैंने एक 9 वोल्ट बैटरी का कनेक्टर लिया है। ये कनेक्टर मैंने बैटरी, जो पुरानी बैटरी उसी में से निकाला है। तो ये जो कनेक्टर की जो पोलैरिटी थी जो मैंने आपको स्क्रीन पे दिखा दी है। और इसके लिए आपको एक IR LED की ज़रूरत पड़ेगी, जो एक इंफ्रारेड LED होती है जिसमें से इंफ्रारेड लाइट निकलता है। और ये LED को बचाने के लिए हमने 390 ओम का रजिस्टर लगा रखा है। यदि आप इसको 5 वोल्ट से चलाते हो तो इसमें रजिस्टर की कोई ज़रूरत नहीं है, आप बिना रजिस्टर से भी काम चला सकते हो। तो इसको हमको कनेक्ट करना है 9 वोल्ट के कनेक्टर में। तो जहाँ 9 वोल्ट कनेक्टर का नेगेटिव वाला आता है वहाँ पे हमने रजिस्टर वाली पिन कनेक्ट कर दी, और LED का जहाँ पॉजिटिव है वो हम कनेक्टर के पॉजिटिव में कनेक्ट कर देंगे। कनेक्टर का पॉजिटिव मतलब उस बैटरी का पॉजिटिव, 9 वोल्ट बैटरी का पॉजिटिव। इसमें आप 9 वोल्ट और 12 वोल्ट दोनों पावर सप्लाई का यूज़ कर सकते हो यदि आप 390 ओम का रजिस्टर लगा रहे हो तो। लेकिन आप मोबाइल चार्जर का यूज़ करना चाहते हो तो रजिस्टर आपको हटाना पड़ेगा, उसके बिना ही चल जाएगा। यह है IR receiver LED और इसकी पोलैरिटी मैंने आपको स्क्रीन पर बता दी है कि कहाँ पर इसका पॉजिटिव और कहाँ पर नेगेटिव। तो जो पॉजिटिव LED का जो पॉजिटिव हम कनेक्टर की नेगेटिव वाली में कनेक्ट करेंगे, जो नेगेटिव वाला बैटरी का पॉइंट होगा वहाँ पर हम ये वाली LED का पॉजिटिव कनेक्ट करेंगे। और उसके बाद में जो IR receiver जो LED है उसका जो एक और पिन जो बाकी रह गई है वो नेगेटिव पिन बाकी रह गई है, उसका कनेक्शन करना बाकी है। जो कनेक्टर है उसमें पॉजिटिव साइड हम एक तार कनेक्ट कर लेंगे, एक तार को सोल्डर कर लेंगे। और ये है बजर, ये एक्टिव बजर है जो कि बजर की आवाज़ इसमें से निकलती है, इसमें कोई circuit की ज़रूरत नहीं होती, इसके अंदर इनबिल्ट circuit होता है। तो आपको एक्टिव बजर खरीदना है यदि आपको एक alarm चाहिए तो। तो जो बजर का नेगेटिव वाला है वो LED की जो है नेगेटिव वाली पिन से कनेक्ट करेंगे, और जो बजर का पॉजिटिव वाला है वो हमको 9 वोल्ट बैटरी के कनेक्टर में कनेक्ट करना है और वो भी पॉजिटिव वाली पिन में कनेक्ट करना है। तो इस प्रकार से दोस्तों हमारा पूरा circuit बन जाता है। लेकिन आप इसका यूज़ कैसे करोगे वो मैं आप इसको इस वीडियो में आगे मैं इसमें बताने जा रहा हूँ कि आप इसका यूज़ कैसे कर पाओगे। तो ये पूरा circuit तैयार हो गया है, इसको हम बैटरी में कनेक्ट करके एक बार चेक कर लेते हैं। यदि आप इसको मोबाइल चार्जर से बनाना चाहते हो तो ज़्यादा अच्छा है, या ज़्यादा अच्छा जब रहेगा जब आप इसमें बैटरी का यूज़ नहीं करोगे, क्योंकि इस बार मैं आपको एक circuit बना के दिखा रहा हूँ, इसलिए मैंने 9 वोल्ट बैटरी का यूज़ किया है। लेकिन आप जब इसको बनाओगे और आपको इसको रेगुलर यूज़ करना है तो आप किसी पावर सप्लाई से यूज़ कर सकते हो, जैसे मोबाइल चार्जर हो गया है और 12 वोल्ट का चार्जर एडाप्टर से भी यूज़ कर सकते हो। इस प्रकार से दोस्तों circuit इस प्रकार से बजर की आवाज़ आएगी। यदि इन दोनों LED के बीच में कोई सा ऑब्जेक्ट आ जाता है तो बजर ऑफ हो जाएगा, और ये LED को बिल्कुल आमने सामने होना चाहिए। यदि ये अपनी जगह से भी साइड में होती है तो बजर ऑफ हो जाता है। तो इसका आप यूज़ कैसे करोगे प्रैक्टिकली तो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो इसको हमको एक डोर पे कनेक्ट करना पड़ेगा, डोर पे हमको चिपकाना पड़ेगा, और ऐसी जगह आपने डोर पे चिपकाना कि जहाँ पर कोई भी व्यक्ति पहुँच ना पाए, मतलब उसको ढूंढने में आसानी नहीं हो कि alarm सिस्टम लगा कहाँ है। तो इस प्रकार से alarm सिस्टम में मैं इसको पूरा फिट कर देता हूँ। डोर पे कैसे करना है या दरवाजे पे हम इस प्रकार से डबल साइड टेप से मैं इसको चिपका देता हूँ।
आपको दिखाने के लिए मैंने बैटरी का यूज़ किया, आप पावर सप्लाई का यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इस प्रकार से ये लग गया है हमारे दरवाजे पे। और जो LED है वो मैंने उनको थोड़ा सा साइड में कर रखा है, इसलिए alarm की आवाज़ आपको आ नहीं रही है, क्योंकि alarm अभी ऑफ है, क्योंकि LED आमने सामने होगी तभी alarm ऑन होगा। और एक ऑब्जेक्ट लगा देता हूँ कि दोनों के बीच में कॉन्टैक्ट ना हो पाए। जो IR LED है उसका IR जो लाइट होता है वो IR receiver पे ना जाए। और इस प्रकार से इन LED को पोजीशन में सही कर लेता हूँ। और आप देखिए, अब आप देखिए कि किस प्रकार से ये काम करता है। तो जब भी आपका डोर क्लोज होगा तो alarm नहीं बजेगा, जैसे ही ओपन होगा इसमें alarm बज जाएगा। ये बिल्कुल बेसिक सा circuit है, इसमें मैं एडवांस circuit भी बनाऊंगा, उस पर भी मैं प्रैक्टिकल कर रहा हूँ। यदि वो मुझे अच्छा लगेगा, अच्छे से वो काम करेगा तो उस पर भी मैं वीडियो जरूर लाऊंगा। दोस्तों इस प्रकार के वीडियो मेरे चैनल पर आते रहते हैं। यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिया। और ये वीडियो आपको कैसा लगा जरूर लाइक कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।